दोस्तों, बिना कहे कोई नहीं सुनता है, इसलिए आयनिक कंपाउंड्स की दुनिया में सब कुछ बोलकर बताना पड़ता है। आज के शानदार सेशन में मैं आपको बताऊंगा आयनिक कंपाउंड्स की दुनिया में CF2, Na2 इन दोनों ही कंपाउंड्स की पूरी जानकारी आपको मिल पाएगी आज के शानदार सेशन को अटेंड करने के बाद। आई होप दोस्तों आपने रक्षाबंधन को एंजॉय किया होगा। सभी भाइयों और बहनों को रक्षाबंधन की हार्दिक शुभकामनाएं। तो फिर यार नेक काम में देरी कैसी, वापिस आते हैं, लौटते हैं काम की तरफ। आज हमें बात करनी है लेक्चर नंबर 11 की। ये हमारा सॉलिड स्टेट का लेक्चर नंबर 11 है, जिसमें हम सबसे पहले फ्लोराइड स्ट्रक्चर को जानने वाले हैं। हम जानने वाले हैं AB2 टाइप स्ट्रक्चर को, जिसमें देखिए ए कौन है, कैल्शियम 2 प्लस, बी कौन है, एफ माइनस। यहां देखिए वन रेशियो टू में ये प्रेजेंट है, इसलिए हम बोल सकते हैं ए वन बी टू। ठीक है जी, दो डिफरेंट टाइप के आयंस हैं और वन रेशियो टू में प्रेजेंट है, तो क्या बोला जा सकता है इस टाइप को, ए बी टू टाइप। क्लियर है मामला? अभी तक हमने ए बी टाइप की बात की है, आज हम पहली बार ए बी टू टाइप के कंपाउंड्स के बारे में जान रहे हैं, जानना चाहते हैं। तो चलिए फिर बात करें इस डिफरेंट केस की। It is a different case. आपके दिमाग में यह सवाल आया होगा कि डिफरेंट केस कैसे, सर ने क्यों बोल दिया इसे डिफरेंट केस? टेंशन मत लीजिए, इसे मैंने यार डिफरेंट केस इसलिए बोल दिया है, नॉर्मली आप बात करते हैं R plus by R minus की, इस केस में हम बात करेंगे R minus by R plus की। क्यों करेंगे? देखिए R plus by R minus less than one मिलता है, याद है ना आपको? यहां देखिए R minus by R plus less than one होगा। R plus by R minus की अभी तक हमने काफी सारे कंपाउंड्स में बात की है, इसलिए की है क्योंकि हम ये देखना चाहते थे कि किस टाइप का वॉइड कैटायन ने ऑक्यूपाई किया होगा। स्मॉलर आयन कैटायन होगा तो यार कैटायन ही तो वॉइड को ऑक्यूपाई कर रहा होगा। लेकिन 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 यहां देखिए दोस्तों, ये एक डिफरेंट केस है, इसलिए ही ये डिफरेंट केस है। देखिए डिफरेंट क्या है इसमें, डिफरेंट ये है R minus is less than R plus. अरे ऐसा क्या? जी हाँ, एनायन का रेडियस कैटायन के रेडियस से कम है इस केस में। जी हाँ, स्मॉलर एटम से बनाया गया एनायन छोटा ही तो होगा। फ्लोरीन देखना यार, इस प्रकार से पीरियोडिक टेबल में राइट साइड हम जाएंगे तब मिलेगा यार, और राइट साइड जाने पर आप जानते हैं मॉडर्न पीरियोडिक टेबल में एटॉमिक रेडियस डिक्रीज करता है। अगर फ्लोरीन का रेडियस ही कम है तो फ्लोरीन माइनस का भी रेडियस क्या मिलेगा यार, कम मिलेगा। इतना कम मिलेगा किसके साथ, जो कैल्शियम टू प्लस है उससे भी कम है। अरे एनायन का रेडियस कम हो सकता है क्या? जी हाँ, यही मुझे आपको फील करवाना है, यही फील दिलाना है। एनायन का रेडियस कैटायन के रेडियस से कम हो सकता है। अगर ऐसा है तो फिर जरा दिमाग लगाइए, एनायन अगर छोटा है इस केस में, कैटायन बड़ा है इस केस में, तो वॉइड में कौन मौजूद होगा? वॉइड में तो यार छोटी चीज मौजूद होगी, छोटा आयन मौजूद होगा। मुझे लगता है अगर इस केस में एनायन छोटा है तो इसे वॉइड में मौजूद होना चाहिए। जी हाँ, ऐसा ही होगा। नोट कीजिए, very very important point. In order to maintain electrical neutrality, in order to maintain, to maintain electrical, electrical neutrality and stoichiometry of compound, जी हाँ स्टोइकियोमेट्री भी मेंटेन होनी चाहिए। F minus ions, F minus ions occupy, occupy all tetrahedral voids, all tetrahedral voids, and calcium 2 plus, calcium 2 plus form FCC और सीसीपी। जी हाँ, ऐसा ही होगा। स्टोइकियोमेट्री को मेंटेन करना है, वन रेशियो टू में प्रेजेंट मिलने चाहिए और यार नेट चार्ज कंपाउंड पर जीरो मिलना चाहिए, इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी मेंटेन मिलनी चाहिए। इसके लिए क्या होगा, नोट कीजिए, calcium two plus ions, bigger ions form FCC. बड़े आयंस ने, कैल्शियम टू प्लस आयंस ने क्या बनाया होगा यार, इन्होंने एफसीसी बनाया होगा। Smaller ions, F minus ions occupy all tetrahedral voids. जी हाँ, ये टेट्राहेड्रल वॉइड्स में मौजूद होंगे। क्यों होंगे बता चुका हूं, क्योंकि यार स्टोइकियोमेट्री तभी तो मेंटेन हो पाएगी। वन रेशियो टू में ये आयंस इस पर्टिकुलर क्रिस्टल में तभी तो आपको मिल पाएंगे जब सभी टेट्राहेड्रल वॉइड्स ऑक्यूपाइड हों, किससे, एफ माइनस से। मामला क्लियर है, इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी और स्टोइकियोमेट्री मेंटेन होनी चाहिए। चलिए कैसे मेंटेन हो पाएगी स्टोइकियोमेट्री, कैसे इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी मेंटेन हो पाएगी, डिटेल में करेंगे बात। उससे पहले हम कैल्शियम टू प्लस आयंस ने किस प्रकार से फेस सेंटर्ड क्यूबिक लैटिस बनाया होगा और इससे रिलेटेड यूनिट सेल मैंने आपके सामने ड्रॉ किया है, जिसमें देखिए calcium two plus ions corners पर मौजूद होंगे। जी हाँ, क्यूब के कॉर्नर्स पर बिगर आयंस होंगे और फेस सेंटर्स पर बिगर आयंस होंगे। कैल्शियम टू प्लस कॉर्नर्स के अलावा इस प्रकार से क्यूब के फेस सेंटर पर भी मौजूद होंगे।
स्मॉलर आयंस कौन है? एफ माइनस है। ये कहां मौजूद होंगे? यार smaller ions face centred cubic unit cell में बनने वाले टेट्राहेड्रल वॉइड्स में प्रेजेंट होंगे। आपको याद होगा लोकेशन ऑफ वॉइड्स नाम का लेक्चर आपने जरूर अटेंड किया होगा। एफसीसी में हमने टेट्राहेड्रल और ऑक्टाहेड्रल वॉइड्स को लोकेट किया था, याद है आपको? अगर आपको याद नहीं है तो यार उस लेक्चर में जाइए, लेक्चर नंबर मुझे ध्यान नहीं है, आप प्लेलिस्ट में जाकर देखेंगे आपको लोकेशन ऑफ वॉइड का लेक्चर मिल जाएगा। वहां मैंने बात की है टेट्राहेड्रल वॉइड्स की लोकेशन की और साथ में ऑक्टाहेड्रल वॉइड्स की लोकेशन की। अभी हमें टेट्राहेड्रल वॉइड्स को विजुलाइज करना है। एक स्मॉलर क्यूब में बॉडी सेंटर पर होगा टेट्राहेड्रल वॉइड। कौन सी स्मॉलर क्यूब में? यार इस क्यूबिक यूनिट सेल को एट स्मॉलर क्यूब में डिवाइड किया जा सकता है। हर स्मॉलर क्यूब का बॉडी सेंटर टेट्राहेड्रल वॉइड की लोकेशन होगा। हर स्मॉलर क्यूब के बॉडी सेंटर पर मौजूद होंगे कौन? एफ माइनस आयंस। किस प्रकार से होंगे ये आपके सामने है। इस प्रकार से एट स्मॉलर क्यूब्स होंगे और हर स्मॉलर क्यूब के बॉडी सेंटर पर देखिए टेट्राहेड्रल वॉइड मिल रहा होगा और टेट्राहेड्रल वॉइड में कौन लोकेटेड होंगे? इस प्रकार से देखिए फ्लोरीन माइनस आयंस को यहां लोकेट किया गया है, ड्रॉ किया गया है। और कैल्शियम टू प्लस आयंस ने देखिए लैटिस बनाया है, ये कॉर्नर्स एंड फेस सेंटर पर मौजूद है। इसका यूनिट सेल दिखने में कैसा होगा? यूनिट सेल दिखने में ऐसा होगा। आई होप आपने कंप्लीट पिक्चर को विजुलाइज किया होगा। एक आपने यूनिट सेल बनाया होगा, उसको इस प्रकार से एट स्मॉलर क्यूब्स में आपने डिवाइड किया होगा। कॉर्नर्स और फेस सेंटर्स पर आपने कैल्शियम टू प्लस आयंस यानी बिगर आयंस को ड्रॉ किया होगा। इस प्रकार से एट स्मॉलर क्यूब्स जो आपको दिखाई दे रही होंगी, इस यूनिट सेल को एट स्मॉलर क्यूब में डिवाइड करने के बाद आपको दिखाई देंगी। इन एट स्मॉलर क्यूब के बॉडी सेंटर पर आप स्मॉलर आयंस को लोकेट करने वाले हैं। कर लिया लोकेट आपने फ्लोरीन माइनस को, तो इस प्रकार से देखिए one two three four five six seven eight, eight fluorine minus ions आपको मिल जाएंगे। आई होप पूरी पिक्चर को आपने बार बार विजुलाइज कर लिया है। अगर यार आपने इस कंप्लीट पिक्चर को बार बार विजुलाइज कर लिया है, अब आप ही मुझे बताएं effective number of ions per unit cell कितने होंगे। पहली बात, ये जो इफेक्टिव नंबर हम यहां पर देखने वाले हैं ये अलग-अलग से calcium two plus fluorine minus ions के लिए देखने वाले हैं, क्योंकि यार दोनों ही टाइप के आयंस का जो नंबर होगा ये सेम नहीं होगा। वन रेशियो टू स्टोइकियोमेट्री के साथ यहां पर आयंस मौजूद हैं, तो इस केस में देखिए इनका नंबर अलग होगा। तो अलग-अलग से ही हमें कैलकुलेट करना होगा। कैसे कैलकुलेट करना होगा ध्यान से देखिए। जेड फोर कैल्शियम टू प्लस जिन्होंने फेस सेंटर्ड क्यूबिक लैटिस बनाया है, जो कि यार कॉर्नर्स और फेस सेंटर पर मौजूद होंगे क्यूबिक यूनिट सेल में। हम पर यूनिट सेल बात करने वाले हैं। अगर पर यूनिट सेल हम कैल्शियम टू प्लस के नंबर को कैलकुलेट करने में कामयाब हो जाते हैं तो यार पूरे लैटिस के केस में भी इसे जनरलाइज किया जा सकता है। तो स्मॉलेस्ट रिपीटिंग पैटर्न हम ड्रॉ कर चुके हैं। ये देखिए face centred cubic unit cell आपके सामने है, जिसमें eight corners and six face centres पर कैल्शियम टू प्लस आयंस मौजूद होंगे। हर कॉर्नर पर रखे कैल्शियम टू प्लस का कंट्रीब्यूशन होगा वन बाय एट। हर फेस सेंटर पर रखे कैल्शियम टू प्लस का कंट्रीब्यूशन होगा one by two. Six face centre है, ऐसे कैल्शियम टू प्लस सिक्स होंगे वन बाय टू कंट्रीब्यूशन के साथ। तो यहां से देखिए per unit cell effective number of calcium two plus कितने मिलते हैं, फोर मिलते हैं। इसके बाद देखिए बारी है effective number of fluorine minus को फाइंड करने की, यानी Z four fluorine minus find करने की। हर स्मॉलर क्यूब के बॉडी सेंटर पर फ्लोरीन माइनस है। इस यूनिट सेल को आपने एट स्मॉलर क्यूब्स में डिवाइड किया, हर स्मॉलर क्यूब के बॉडी सेंटर पर फ्लोरीन माइनस है। तो ध्यान से देखिए one two three four five six seven eight, कितने फ्लोरीन माइनस हैं यार? इस केस में एट फ्लोरीन माइनस है। हर स्मॉलर क्यूब के बॉडी सेंटर पर एक फ्लोरीन माइनस मौजूद है और यार ये फुल कंट्रीब्यूशन के साथ है, इसको दूसरी क्यूब शेयर नहीं कर पाएगी, मतलब ये शेयरिंग में नहीं होंगे। अगर यार ये शेयरिंग में नहीं होंगे तो फुल कंट्रीब्यूशन होगा, और ऐसे एट फ्लोरीन माइनस का अगर फुल कंट्रीब्यूशन है तो कितने फ्लोरीन माइनस हुए? Effective number of F minus per unit cell होंगे एट, ये आपके सामने है, ठीक है। किस रेशियो के साथ ये मौजूद होंगे? Calcium two plus F minus four ratio eight, यहां देखिए one ratio two, simplest ratio यही मिल पाएगा। इसे देखिए ए वन बी टू, इस प्रकार से आपको ये स्टोइक्योमेट्री मिलती है। ए वन है और बी कितने हैं, बी टाइप के आयंस कितने हैं, ये टू है। कैल्शियम टू प्लस अगर वन है तो इसके साथ फ्लोरीन माइनस कितने होंगे, टू होंगे। इस प्रकार से आप सिंपलेस्ट फॉर्मूला को इंडिकेट कर पाएंगे, इसकी स्टोइक्योमेट्री को देख पाएंगे। आगे चलते हैं, आगे बात होगी यार फॉर्मूला ऑफ यूनिट सेल की। अगर per unit cell calcium two plus का नंबर फोर है, फ्लोरीन माइनस का नंबर एट है, तो फॉर्मूला ऑफ यूनिट सेल हो जाएगा C A four F eight. I hope ये भी आपको अंडरस्टैंड हो गया होगा। अब बारी है यार फॉर्मूला ऑफ आयनिक कंपाउंड को अंडरस्टैंड करने की। आपकी नॉलेज के लिए मैं आपको बता दूं, आयनिक कंपाउंड्स के केस में जो अहमियत होती है, जो इंपॉर्टेंस होती है, ये सिंपलेस्ट और इंपीरिकल फॉर्मूला की होती है। सिंपलेस्ट और इंपीरिकल।
मोलिकुलर फॉर्मूला यार इनका मीनिंगलेस होता है, मीनिंगफुल जो फॉर्मूला है ये सिंपलेस्ट और इंपीरिकल है। तो इस फॉर्मूला की बात करेंगे। जब भी आयनिक कंपाउंड के फॉर्मूला की बात की हो तो आप बोल देंगे कि यार सिंपलेस्ट और इंपीरिकल फॉर्मूला ही हमें जानना है। तो देखिए सिंपलेस्ट और इंपीरिकल फॉर्मूला इस केस में होगा इस प्रकार से, सिंपलेस्ट रेशियो से सी ए वन एफ टू, यार ये वन है तो ये आयंस कितने होंगे, टू होंगे। कैल्शियम टू प्लस का नंबर अगर वन है तो फ्लोरीन माइनस का नंबर टू होगा। तो यहां से यार सिंपलेस्ट और इंपीरिकल फॉर्मूला जो आपको मिल पाएगा, जो मुझे मिल पाएगा, ये क्या होगा, सी ए वन एफ टू होगा। ये मामला आपको क्लियर है। अगर सिंपलेस्ट और इंपीरिकल फॉर्मूला की बात की गई है, यानी आयनिक कंपाउंड्स के फॉर्मूला की बात की गई है, ये अपनी आत्मा को ये बात आप समझा दीजिएगा। जब भी आयनिक कंपाउंड के फॉर्मूला की बात की गई है, यानी आपसे पूछा गया है सिंपलेस्ट और इंपीरिकल फॉर्मूला, मोलिकुलर फॉर्मूला यहां पर मीनिंगलेस होता है आयनिक कंपाउंड्स के केस में। जो मीनिंगफुल है उसकी बात करेंगे यार, सिंपलेस्ट और अगर इंपीरिकल मीनिंगफुल है तो उसे हम देख चुके हैं। अब बारी effective number of formula units को यहां चेक करने की। यार formula per unit cell C A four F eight है, कैल्शियम टू प्लस का नंबर फोर मिलता है, फ्लोरीन माइनस का नंबर एट मिलता है। जरा फोर को कॉमन लीजिए, ठीक है, यहां से सी ए एफ टू टाइप की जो फॉर्मूला यूनिट्स होंगी ये कितनी होंगी, फोर होंगी। तो effective number of formula units कितनी मिलती हैं, ये फोर मिलती है। इस प्रकार से सी ए फोर एफ एट से फोर कॉमन लेने पर इस टाइप की यूनिट्स देखिए कितनी मिलती है, सी एफ टू टाइप की यूनिट्स हमें मिलती हैं फोर। तो effective number of formula units कितनी हुई, फोर हुई। आगे चलें, coordination number of calcium two plus and coordination number of F minus. Coordination number का मीनिंग आप जानते हैं, number of nearest neighbours which are in directly contact with a particular type of ions. ध्यान से देखिए, number of nearest neighbours, number of nearest neighbours which are in contact with, which are in contact with, contact with a particular Type of ion, type of ion. जैसे कैल्शियम टू प्लस के साथ कांटेक्ट में होंगे एफ माइनस, जी हां, अपोजिटली चार्ज्ड पार्टिकल्स की इंटरेक्शन होंगी, तभी तो आपको पूरा सिस्टम स्टेबल मिल पाएगा, पूरी अरेंजमेंट आपको स्टेबल मिल पाएगी। अगर लाइक चार्जेस की इंटरेक्शन हुई तो यार गड़बड़ हो जाएगी, घोटाला हो जाएगा। लाइक चार्जेस रिपेल करते हैं और अपोजिटली चार्ज्ड पार्टिकल्स इनके बीच होगी यार अट्रैक्शन। यानी हम कैल्शियम टू प्लस को सराउंडेड पाएंगे फ्लोरीन माइनस से, और फ्लोरीन माइनस सराउंडेड मिल रहा होगा कैल्शियम टू प्लस से। क्या कहना चाहता हूं, कैल्शियम टू प्लस के साथ यार फ्लोरीन माइनस की इंटरेक्शन होगी और फ्लोरीन माइनस के साथ कैल्शियम टू प्लस की इंटरेक्शन होगी। आइए इसी इंटरेक्शन को हमें अंडरस्टैंड करना है, तो डिटेल में अंडरस्टैंड साथ मिलकर करते हैं। मुझे लगता है साथ मिलकर अगर इसे अंडरस्टैंड किया जाएगा तो ये काम हमारे लिए बेहद आसान हो जाएगा। ये देखिए फ्लोरीन माइनस सामने जो स्मॉलर क्यूब का बॉडी सेंटर है यहां मौजूद है, इसके साथ कितने कैल्शियम टू प्लस कॉन्टेक्ट में होंगे? एक, दो, तीन, चार। ये देखिए इस पर्टिकुलर फ्लोरीन माइनस के साथ फोर कैल्शियम टू प्लस कॉन्टेक्ट में है, चार कैल्शियम टू प्लस कॉन्टेक्ट में। यहां देखिए किसी भी फ्लोरीन माइनस को आप विजुलाइज करें, उसके साथ यार फोर कैल्शियम टू प्लस ही कॉन्टेक्ट में आपको मिल पाएंगे। ये अरेंजमेंट कुछ इस टाइप की है, ध्यान से देखिए, ये जो अरेंजमेंट आप देख रहे हैं ये अरेंजमेंट कुछ इस टाइप की है। किस टाइप की है? फ्लोरीन माइनस टेट्राहेड्रल वॉइड में मौजूद है, और ये टेट्राहेड्रन किसने बनाया है? ये टेट्राहेड्रन कैल्शियम टू प्लस आयंस का है, इन आयंस ने बनाया है। ये देखिए, ये देखिए, ध्यान से देखिए। तो इस प्रकार से यार कितने कैल्शियम टू प्लस कॉन्टेक्ट में होंगे एक फ्लोरीन माइनस के साथ। अगर इस प्रकार से टेट्राहेड्रन बनाया है, अगर इस प्रकार से टेट्राहेड्रन कैल्शियम टू प्लस ने बनाया है, तो यार इस टेट्राहेड्रल वॉइड में कौन मौजूद होगा? एफ माइनस मौजूद होगा। अगर इस टेट्राहेड्रल वॉइड में एफ माइनस मौजूद होगा तो कितने यार कैल्शियम टू प्लस इसके साथ डायरेक्टली कांटेक्ट में है, जिनकी इसके साथ इंटरेक्शन है। फोर कैल्शियम टू प्लस की एक फ्लोरीन माइनस के साथ इंटरेक्शन होगी, तो coordination number of F minus कितना हुआ? ये फोर हुआ।
वेरी नाइस। अगर यार आपने यहां विजुलाइज कर लिया है इसे और आपने यहां विजुलाइज कर लिया है, हर स्मॉलर क्यूब के बॉडी सेंटर पर मौजूद F माइनस के साथ चार कैल्शियम टू प्लस कॉन्टेक्ट में है और इसका कोऑर्डिनेशन नंबर फोर मिल रहा है। तो फिर आगे चलें, आगे बात होगी यार कैल्शियम टू प्लस के कोऑर्डिनेशन नंबर की। अब ये तो आप देख चुके हैं F माइनस के साथ डायरेक्टली इंटरेक्शन में होंगे कैल्शियम टू प्लस। अब यार कैल्शियम टू प्लस के साथ कौन होगा डायरेक्टली इंटरेक्शन में? F माइनस. पहले ही हम बात कर चुके हैं यार, अपोजिटली चार्ज्ड पार्टिकल्स के बीच होगी अट्रैक्शन और इसी अट्रैक्शन से ही हमें यहां पर आयनिक कंपाउंड स्टेबल मिल रहा होगा। अब फ्लोरीन माइनस के साथ किस प्रकार से कैल्शियम टू प्लस कॉन्टेक्ट में है, ये आपके सामने है। अब बारी है कैल्शियम टू प्लस के साथ किस प्रकार से फ्लोरीन माइनस कॉन्टेक्ट में होंगे। बिल्कुल ध्यान से देखिए, यहां फेस सेंटर पर जो कैल्शियम टू प्लस है, इस कैल्शियम टू प्लस के साथ कितने फ्लोरीन माइनस कॉन्टेक्ट में है, ये देखिए फेस सेंटर पर जो कैल्शियम टू प्लस है इसके साथ ये फोर फ्लोरीन माइनस कॉन्टेक्ट में है, जो कि लेफ्ट साइड होंगे। अगर सिमेट्री से आप विजुलाइज कर पाए तो इसके बगल में भी यार एक क्यूबिक यूनिट सेल होगा, बिल्कुल होगा। पूरे लेटिस में तो यार काफी सारे क्यूबिक यूनिट सेल होंगे। राइट साइड भी होगा, इसके लेफ्ट साइड भी होगा, आगे भी होगा, पीछे भी होगा, ऊपर भी होगा, नीचे भी होगा। लेकिन हम इंटरेस्टेड हैं इसके जो राइट साइड यूनिट सेल होगा उसमें। और वहां से देखिए, वहां से देखिए ऐसे फोर फ्लोरीन माइनस मिल रहे होंगे। हाँ वहां से मिलेंगे यार, उस यूनिट सेल को भी एट स्मॉलर क्यूब्स में डिवाइड किया जा सकता है और उन स्मॉलर क्यूब के बॉडी सेंटर पर फ्लोरीन माइनस अगर मौजूद होंगे तो ये देखिए ये राइट साइड से इसके साथ कांटेक्ट बना रहे होंगे इस प्रकार से। अगर फोर लेफ्ट साइड से और फोर राइट साइड से इस कैल्शियम टू प्लस के साथ कांटेक्ट बना रहे होंगे तो यार क्या कोऑर्डिनेशन नंबर हुआ इसका? इसका कोऑर्डिनेशन नंबर हुआ एट। नोट कर लें, coordination number of calcium two plus will be eight. Coordination number of calcium two plus कितना होगा? एट होगा। कैसे होगा? आप एक कैल्शियम टू प्लस को इस प्रकार से एट फ्लोरीन माइनस से सराउंडेड देख चुके हैं और एट फ्लोरीन माइनस किस प्रकार से कॉन्टेक्ट बना रहे हैं इसकी पूरी पिक्चर आपके सामने है। तो यार बाकी कैल्शियम टू प्लस के साथ भी ऐसा ही हुआ होगा, वहां भी आपको एट कोऑर्डिनेशन नंबर ही मिल रहा होगा।
क्या ये आपको चमक गया है? हाँ, अगर यार ये आपको चमक गया है तो फिर आगे चलते हैं। आगे बात होगी यार relation between edge length A, R calcium two plus and R fluorine minus की। ये आप जानते हैं कॉर्नर से लेकर स्मॉलर क्यूब के बॉडी सेंटर तक का डिस्टेंस ये आप जानते हैं, काफी बार हमारा इससे रिलेटेड डिस्कशन हो चुका है। अगर यार एज लेंथ है स्मॉल ए तो ये डिस्टेंस कितना होगा? बोलो बोलो कितना होगा ये डिस्टेंस? अरे बोलिए जल्दी से कितना होगा ये डिस्टेंस? ये होगा, अगर एज लेंथ ए है तो under root three A by four कितना होगा ये? ये होगा यहां से लेकर यहां तक का डिस्टेंस, ये होगा यार under root three A by four. Edge length A है, कॉर्नर से लेकर स्मॉलर क्यूब के बॉडी सेंटर तक का डिस्टेंस हुआ under root three A by four. मामला क्लियर है। अब देखिए इस डिस्टेंस के लोग अगर हम चलें और बात करें तो हमें R calcium two plus R fluorine minus किस प्रकार से रिलेटेड मिल रहे हैं। ये देखिए, ये कॉर्नर पर मौजूद है calcium two plus, calcium two plus, और ये देख लें यार स्मॉलर क्यूब के बॉडी सेंटर पर है फ्लोरीन माइनस। ये बिगर स्फीयर कैल्शियम टू प्लस का सेंटर होगा, ये स्मॉलर स्फीयर एफ माइनस का सेंटर होगा। और यार हम इतना डिस्टेंस चलें under root three A by four, इतना डिस्टेंस अगर हम चल रहे हैं तो इसके अलोंग हमें क्या मिलता है? ध्यान से देखिए, यहां से यहां तक क्या मिलता है? ये मिलता है आर कैल्शियम टू प्लस, अरे बिगर स्फीयर का रेडियस ही तो है। यहां से यहां तक क्या मिलता है? ये मिलता है आर फ्लोरीन माइनस, ये स्मॉलर स्फीयर का रेडियस मिलता है, ये मिलता है आर फ्लोरीन माइनस। तो यहां से यहां तक का डिस्टेंस कितना हुआ? ये हुआ यार R calcium two plus plus R fluorine minus. यहां से इस सेंटर से लेकर इस सेंटर तक का डिस्टेंस कितना हुआ आर की टर्म्स में? R calcium two plus plus R fluorine minus. और एक ही टर्म्स में यार यही डिस्टेंस आपके सामने है under root three by four. तो चलिए इक्वेट करने में देरी कैसी, जल्दी से मैंने इसको इक्वेट किया, इक्वेट किया तो यार इस रिलेशन को याद कर लें, इस रिलेशन को जल्दी से याद कर लें। याद कर लिया है। ऐसा रिलेशन आपको जिंक सल्फाइड स्ट्रक्चर में भी मिल पाया था, वहां आपको मिल पाया था R zinc two plus plus R sulphur two minus is equal to under root three by four. यहां भी यार वैसा ही रिलेशन हमें मिल रहा है। तो चलिए याद कर लिया यार, ये क्यूबिक यूनिट सेल है, तो क्यूबिक यूनिट सेल के लिए डेंसिटी कैसे फाइंड होगी ये आप जानते हैं। आप जानते हैं Z into M divided by A cube into N A. इस फॉर्मूला को हमें अप्लाई करना होगा और क्यूबिक यूनिट सेल के लिए डेंसिटी को फाइंड करना होगा। देखिए Z कितना होगा, number of formula units CF2 के केस में कितनी होंगी, फोर होंगी। मोलर मास CF2 का पुट करना होगा, पुट कर देंगे भाई, नो टेंशन। A क्या पुट करेंगे, या तो ये दिया होगा एज लेंथ है ये, इसको पुट कर लेंगे, या फिर आपको R calcium two plus R fluorine minus दिया होगा, इस रिलेशन को यूज करते हुए आप ए को यहां से पुट कर पाएंगे। R calcium two plus plus R fluorine minus is equal to under root three A by four. A यहां से हम पुट कर पाएंगे। एन ए क्या है, ये एवोगैड्रोज नंबर है, N A is Avogadro's number, इसकी value six point zero two two into ten raise to power twenty three मिलती है। न्यूमेरिकल डेटा आपको दिया होगा तो यार यहां से इस रिजल्ट को यूज करते हुए डेंसिटी को फाइंड करना आप नहीं भूलेंगे, नहीं भूलेंगे, याद कर लिया है, काफी बार आपने यार इसे अप्लाई भी किया होगा। क्यूबिक यूनिट सेल के ढेर सारे क्वेश्चन हमने प्रैक्टिस किए थे और आपने भी किए होंगे, तो यार ये फॉर्मूला आप कैसे भूल सकते हैं, नहीं भूलेंगे तो चलिए फिर नहीं भूलेंगे तो आगे चलते हैं। Distance between first nearest F minus to F minus क्या होगा, और ऐसे यार फर्स्ट नियरेस्ट यानी सबसे पास फ्लोरीन माइनस कितने होंगे, इसकी हमें डिटेल में बात करनी है। आप जानते हैं हर स्मॉलर क्यूब के बॉडी सेंटर पर फ्लोरीन माइनस मिलता है। हर स्मॉलर क्यूब के बॉडी सेंटर पर अगर फ्लोरीन माइनस मिलता है, ये देखिए स्मॉलर क्यूब अगल बगल प्लेस्ड है, ये देख ले यार, यहां फ्लोरीन माइनस है, यहां फ्लोरीन माइनस है, यहां भी फ्लोरीन माइनस है। हर स्मॉलर क्यूब के बॉडी सेंटर पर फ्लोरीन माइनस है। और ये आप जानते होंगे यहां से यहां तक का डिस्टेंस ए है, जी हां ये है एज लेंथ ए, और यहां से यहां तक का डिस्टेंस हुआ कितना, ए बाय फोर, ये कितना होगा ए बाय फोर, ये कितना होगा ए बाय फोर, ये कितना होगा ए बाय फोर, यानी A by four into four, A मिलता है डिस्टेंस। मामला क्लियर है। तो अगर यार यहां से यहां तक का डिस्टेंस ए बाय फोर है, यहां से यहां तक का डिस्टेंस ए बाय फोर है, तो यहां से यहां तक का डिस्टेंस कितना हुआ, ये हुआ ए बाय टू, जी हां ये हुआ ए बाय टू। यानी यार सबसे पहले जो पास में फ्लोरीन माइनस मिल रहे होंगे ये ए बाय टू डिस्टेंस पर मिल रहे होंगे। हाँ इससे आगे चलेंगे, इनसे दूर चलेंगे तो और फ्लोरीन माइनस भी मिल जाएंगे, लेकिन हमें सबसे पहले, सबसे पास, सबसे कम डिस्टेंस पर जो फ्लोरीन माइनस होंगे एक पर्टिकुलर फ्लोरीन माइनस से दूर, इन फ्लोरीन माइनस को पहचानना होगा। ठीक है जी, कितना दूर होंगे? ए बाय टू डिस्टेंस पर ही मिल रहे होंगे, वैसे सबसे पास होंगे। जी हाँ, इनसे दूर तो कितना भी दूर हम आगे चलें जा सकते हैं और फ्लोरीन माइनस की बात कर सकते हैं, लेकिन सबसे पास जो ए बाय टू डिस्टेंस पर मिल रहे हैं उनकी बात करनी है, जो सबसे पास है। हम यार सबसे पहले फर्स्ट नियरेस्ट की बात कर रहे हैं, तो ऐसे ही फ्लोरीन माइनस में इंटरेस्टेड होंगे जो सबसे पास होंगे। अगल बगल स्मॉलर क्यूब के बॉडी सेंटर पर फ्लोरीन माइनस होंगे और यही एक दूसरे के लिए सबसे पास होंगे। अब सवाल ये है, ऐसे कितने होंगे आखिरकार, ऐसे कितने फ्लोरीन माइनस हमें मिल पाएंगे एक पर्टिकुलर फ्लोरीन माइनस के पास, तो इस प्रकार से ए बाय टू डिस्टेंस पर मिल रहे होंगे। कितना दूर मिल रहे होंगे? ए बाय टू डिस्टेंस पर मिल रहे होंगे, सबसे पास होंगे। सोचिए कितने होंगे, दिमाग के घोड़े दौड़ाइए। मुझे लगता है इस प्रकार से आपने इस स्मॉलर क्यूब के फेस सेंटर को क्रॉस करते हुए दूसरी स्मॉलर क्यूब में एंट्री ली है। ऐसी एंट्री तो आप यहां से भी ले पाएंगे। एक स्मॉलर क्यूब के बॉडी सेंटर से दूसरी स्मॉलर क्यूब के बॉडी सेंटर तक जाना है। यार इस फेस सेंटर को क्रॉस करते हुए आप एंट्री ले, आपको यहां जो बगल में स्मॉलर क्यूब होगी उसके बॉडी सेंटर पर फ्लोरीन माइनस मिल रहा होगा। जी हाँ, और यार इसके सामने जो स्मॉलर क्यूब होगी वहां भी फ्लोरीन माइनस इसके बॉडी सेंटर पर मिल रहा होगा। पीछे जो स्मॉलर क्यूब होगी इसके बॉडी सेंटर पर भी फ्लोरीन माइनस होगा। मतलब मैंने क्या किया, मैंने यार एक स्मॉलर क्यूब के बॉडी सेंटर से इस प्रकार से चलना स्टार्ट किया कि एक फेस सेंटर को क्रॉस करते हुए दूसरी स्मॉलर क्यूब के बॉडी सेंटर तक मैं पहुंच गया। ए बाय टू डिस्टेंस तक मैंने जैसे ट्रेवल किया, मुझे यार बॉडी सेंटर पर फ्लोरीन माइनस मिल पाया। यानी इस प्रकार से फेस सेंटर को क्रॉस करते हुए ए बाय टू डिस्टेंस तक हमें चलना है। कितने फेस सेंटर है? अगर यार बगल में अगर हमें फेस सेंटर मिल रहा है और ए बाय टू डिस्टेंस पर चलने पर फ्लोरीन माइनस मिल रहा है, तो इस तरफ बगल में भी क्या होगा, लेफ्ट साइड क्या होगा, फ्लोरीन माइनस होगा। ए बाय टू डिस्टेंस चलने पर मिल रहा होगा, क्योंकि यहां भी हमने सिमिलर अंदाज में फेस सेंटर को क्रॉस करते हुए ए बाय टू डिस्टेंस पर फ्लोरीन माइनस मिल रहा है, ये भी फर्स्ट नियरेस्ट होगा। ऐसे यार सामने भी फेस है, इस फेस सेंटर को क्रॉस करते हुए भी ए बाय टू डिस्टेंस पर फ्लोरीन माइनस मिल पाएगा। पीछे भी यार फेस सेंटर है, उसे भी क्रॉस करते हुए अगर हम ए बाय टू डिस्टेंस तक जाएंगे, पीछे जो स्मॉलर क्यूब है उसके बॉडी सेंटर तक जाएंगे, वहां भी हमें फर्स्ट नियरेस्ट फ्लोरीन माइनस मिल रहा होगा। और ऊपर जाने पर भी यार, हाँ ये भी देखिए फेस सेंटर है, इसको क्रॉस करने पर भी हमें देखिए ए बाय टू डिस्टेंस पर चलने पर यहां हमें स्मॉलर क्यूब के बॉडी सेंटर पर हमें ए बाय टू डिस्टेंस पर चलने पर यहां पर देखिए क्या मिलेगा, स्मॉलर क्यूब के बॉडी सेंटर पर फ्लोरीन माइनस मिलेगा। सिमिलरली नीचे देखिए इस फेस सेंटर को क्रॉस करते हुए अगर हम जाएंगे ए बाय टू डिस्टेंस तक और नीचे हमें स्मॉलर क्यूब मिल रही होगी, उसके बॉडी सेंटर पर हमें क्या मिल रहा होगा, एफ माइनस बैठा हुआ मिल रहा होगा। और ऐसा एफ माइनस हमें यहां भी देखिए ए बाय टू डिस्टेंस चलने पर मिल रहा होगा। सामने स्मॉलर क्यूब के सामने यहां जो एक और स्मॉलर क्यूब होगी, यहां देखिए इस प्रकार से आपने इस फेस सेंटर को क्रॉस किया और उस स्मॉलर क्यूब में एंट्री ली, उसके बॉडी सेंटर पर भी क्या मिल रहा होगा, एफ माइनस बैठा हुआ मिल रहा होगा और ए बाय टू डिस्टेंस पर मिल रहा होगा। पीछे देखिए ये फेस सेंटर है, ये फेस सेंटर है, विजुलाइज किया, इसे क्रॉस करते हुए जो स्मॉलर क्यूब आपको पीछे मिल रही होगी उसके बॉडी सेंटर पर भी एफ माइनस मिल रहा होगा और ए बाय टू डिस्टेंस पर चलने पर मिल रहा होगा। यानी इस प्रकार से एक पर्टिकुलर स्मॉलर क्यूब के बॉडी सेंटर से, बॉडी सेंटर से राइट लेफ्ट ऊपर नीचे आगे पीछे ए बाय टू डिस्टेंस पर हमें फर्स्ट नियरेस्ट फ्लोरीन माइनस मिल रहे होंगे। यार इनके बीच का डिस्टेंस कितना है, ए बाय टू है। कितना डिस्टेंस, ए बाय टू है। यही क्या होंगे, यही होंगे फर्स्ट नियरेस्ट फ्लोरीन माइनस। कितने होंगे यार, number of, number of first nearest fluorine minus six होंगे। कैसे होंगे, देखिए राइट मिलता है, लेफ्ट मिलता है, आगे मिलता है, पीछे मिलता है, ऊपर मिलता है, नीचे मिलता है, तो यार सिक्स ही तो होंगे। हर स्मॉलर क्यूब के फेस सेंटर को क्रॉस करने पर पड़ोसी स्मॉलर क्यूब के बॉडी सेंटर पर फ्लोरीन माइनस मिलता है। और यार ऐसे फेस सेंटर सिक्स ही तो होंगे, ऐसे पड़ोसी क्यूब के बॉडी सेंटर सिक्स ही तो होंगे, ऐसे फर्स्ट नियरेस्ट फ्लोरीन माइनस यार सिक्स ही हमें मिल पाएंगे। अगर सिक्स मिलेंगे ए बाय टू डिस्टेंस पर मिलेंगे, वेरी गुड। अगर आपने इसे विजुलाइज कर लिया है, अब बारी है यार सेकंड नियरेस्ट को फाइंड करने की। सेकंड नियरेस्ट के लिए क्या करना होगा, सेकंड नियरेस्ट के लिए इस प्रकार से आपको एक स्मॉलर क्यूब ड्रॉ करनी होगी। ये लीजिए ड्रॉ की, और एक स्मॉलर क्यूब यहां ड्रॉ कीजिए यार, यहां ड्रॉ करनी होगी। एक स्मॉलर क्यूब को आपने यहां ड्रॉ किया और एक और स्मॉलर क्यूब को आपने यहां ड्रॉ किया। वेरी नाइस।
अच्छे से ड्रॉ करना होगा तभी जाकर यार हमें देखिए सेकंड नियरेस्ट की पूरी फील आ पाएगी। ठीक है, हम क्या चाहते हैं, हम चाहते हैं यार सेकंड नियरेस्ट एफ माइनस की पूरी फील। तो क्या करना होगा इसके लिए, ये देखिए यहां एक फ्लोरीन माइनस है स्मॉलर क्यूब के बॉडी सेंटर पर, बगल में जो स्मॉलर क्यूब है इसके बॉडी सेंटर पर भी फ्लोरीन माइनस है। मामला क्लियर है। इस प्रकार से अगर हम डायगोनली मूव करते हैं तो यहां भी यार स्मॉलर क्यूब मिलेगी। जी हां, ऊपर नीचे अगल बगल और इस तरफ भी तो मिलेगी यार। यहां स्मॉलर क्यूब है, यहां है, यहां होगी, यहां होगी, सामने होंगी, पीछे होंगी। तो यार इस प्रकार से डायगोनली मूव करने पर भी हमें फ्लोरीन माइनस मिल रहे होंगे। मेरा तो ये मानना है यही होंगे सेकंड नियरेस्ट, क्योंकि सबसे पास तो ये है जस्ट बगल में। डायगोनली मूव करने पर तो हमें यार सेकंड नियरेस्ट मिल रहे होंगे। इसी डिस्टेंस को हमें फाइंड करना है, कितने डिस्टेंस पर मिल रहे होंगे और इनका नंबर क्या होगा, कितने होंगे आयन सेकंड नियरेस्ट। ध्यान से देखिए क्या करें यार, एक ट्रायंगल बनाएं। क्या करें इसके लिए, ट्रायंगल बनाएं। ऐसे एक ट्रायंगल हमें यहां पर ट्रांसफॉर्म करनी होगी, उससे आइडिया मिल पाएगा। कैसे आइडिया मिल पाएगा, देखिए ये बेस है, ये परपेंडिकुलर है और ये है हाइपोटेन्यूज। ये हमें क्या मिल रहा होगा, ये हमें यार इस प्रकार से हाइपोटेन्यूज मिल रहा होगा, ये हमें हाइपोटेन्यूज मिल रहा होगा। मामला क्लियर है। ये है परपेंडिकुलर, ये है बेस, ये है हाइपोटेन्यूज। यहां से यहां तक का डिस्टेंस हम जानते हैं, हम यार बेस जानते कितना होगा, कितना होगा इस केस में ए बाई टू होगा। यहां से यहां तक का डिस्टेंस ए बाय फोर, यहां से यहां तक का distance A by four, A by four plus A by four, ये हो ए बाई टू। अगल बगल स्मॉलर क्यूब के बॉडी सेंटर का डिस्टेंस ही कितना होगा, ए बाई टू होगा। और अगर ये बाई टू है, सिमेट्री से देखिए यहां भी अगल बगल स्मॉलर क्यूब के बॉडी सेंटर का जो डिस्टेंस है ये भी ए बाई टू होगा। जी हाँ, और यहां से यहां तक का डिस्टेंस हमें फाइंड करना है। हमें यार second nearest fluorine minus to fluorine minus के डिस्टेंस की बात करनी है। चमक गया, अरे चमक गया। राइट एंगल ट्रायंगल है, क्या अप्लाई करनी है, पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करनी है। यानी इस केस में P square plus B square is equal to H square को अप्लाई करना है। हम इंटरेस्टेड हैं एच को फाइंड करने में, हाइपोटेन्यूज को फाइंड करने में। देखिए P की वैल्यू आपने क्या पुट की? ए बाई टू, ये पी स्क्वायर है। बी की वैल्यू है ए बाई टू, ये बी स्क्वायर है। एच हमें फाइंड करना है, कितना मिल रहा होगा एच? एच हमें मिल रहा होगा A by root two. H हमें कितना मिल रहा होगा? ए बाय रूट टू मिल रहा होगा, ठीक है। ये हमें मिल रहा होगा ए बाय रूट टू, ये H A by root two मिल रहा होगा। मामला क्लियर है? कहानी क्लियर है? अगर यार ये आपने अंडरस्टैंड कर लिया है ए बाय रूट टू मिल रहा है, तो हम बोल सकते हैं distance between second nearest F minus to F minus कितना होगा? ए बाय रूट टू होगा। चलिए वेरी नाइस। कितने होंगे number of second nearest F minus, कितने होंगे ऐसे? सोचिए सोचिए, दिमाग लगाइए, सिमेट्री को फील कीजिए। नंबर ऑफ सेकंड नियरेस्ट कितने होंगे ऐसे एफ माइनस? सिमेट्री को फील करना है। मुझे लगता है डायगोनली जाने पर इस प्रकार से सेकंड नियरेस्ट मिल रहे होंगे A by root two distance पर। मिलते हैं नहीं मिलते? अरे एक मिलता है तो बाकी भी मिल जाएंगे। कैसे मिल जाएंगे यार? यहां हमने देखिए एज सेंटर को क्रॉस किया, सिमेट्री से फील करना होगा, इसके चारों तरफ कितने एज सेंटर हैं। इस प्रकार से डायगोनली हम एज सेंटर को क्रॉस करते हुए कितने डिफरेंट वेज में हम जा सकते हैं। मुझे लगता है ट्वेल्व एजेस हैं। अरे क्यूब में ट्वेल्व एजेस हैं तो ट्वेल्व एज सेंटर होंगे, और इस प्रकार से हर एज सेंटर को क्रॉस किया जा सकता है और डायगोनली मूव किया जा सकता है। एक स्मॉलर क्यूब के बॉडी सेंटर से दूसरी स्मॉलर क्यूब के बॉडी सेंटर तक जाया जा सकता है। एज सेंटर को क्रॉस करते हुए एक स्मॉलर क्यूब के बॉडी सेंटर से दूसरी स्मॉलर क्यूब के बॉडी सेंटर तक ट्वेल्व एज सेंटर्स। तो यार ऐसे ट्वेल्व हमें सेकंड नियरेस्ट एफ माइनस मिल रहे होंगे। कितने डिस्टेंस पर? A by root two distance पर। I hope आपने इस पूरी पिक्चर को इमेजिन कर लिया होगा। अगर आपने यार इस पूरी पिक्चर को इमेजिन कर लिया है तो अब बारी है पैकिंग एफिशिएंसी को अंडरस्टैंड करने की। कैल्शियम फ्लोराइड के लिए पैकिंग एफिशिएंसी को कैसे इंडिकेट किया जाएगा? क्या है पैकिंग एफिशिएंसी? ये है यार volume occupied by total volume into hundred per unit cell, volume occupied by total volume इंटू हंड्रेड की बात करनी है। तो देखिए वॉल्यूम ऑक्यूपाइड कितनी मिल रही होगी, फोर कैल्शियम टू प्लस आयंस है पर यूनिट सेल और एट फ्लोरीन माइनस आयंस है। तो यार फोर कैल्शियम टू प्लस ने वॉल्यूम ऑक्यूपाई की होगी four into four by three pi R calcium two plus cube, eight fluorine minus इनकी वॉल्यूम होगी eight into four by three pi R fluorine minus cube. इस प्रकार से कैल्शियम फ्लोराइड स्ट्रक्चर में पर यूनिट सेल हमने वॉल्यूम ऑक्यूपाइड की बात कर ली है। यार चार कैल्शियम टू प्लस हैं, आठ फ्लोरीन माइनस हैं, तो चार कैल्शियम टू प्लस ने इतनी वॉल्यूम ऑक्यूपाई की, एट फ्लोरीन माइनस ने इतनी वॉल्यूम को ऑक्यूपाई किया, यानी per unit cell volume occupied ये हमारे सामने होगी। कैल्शियम टू प्लस को भी मैंने स्फेरिकल मान लिया, फ्लोरीन माइनस को भी स्फेरिकल मान लिया, इनकी वॉल्यूम को मैंने वॉल्यूम ऑफ स्फीयर के फॉर्मूला से इंडिकेट कर लिया, नो टेंशन। चार कैल्शियम टू प्लस है तो एक कैल्शियम टू प्लस की वॉल्यूम को फोर से मल्टीप्लाई किया, एट फ्लोरीन माइनस है, एक फ्लोरीन माइनस की वॉल्यूम को एट से मल्टीप्लाई कर लिया, वॉल्यूम ऑक्यूपाइड हमें इतनी मिलती है। टोटल वॉल्यूम कितनी होगी, ये होगी यार ए क्यूब, क्यूबिक यूनिट सेल का केस है और क्यूब की वॉल्यूम अगर एज लेंथ ए है, ए क्यूब होगी, इंटू हंड्रेड करेंगे तो पैकिंग फ्रैक्शन और पैकिंग एफिशिएंसी हमें यहां से मिल पाएगी। अगर यार ए की वैल्यू आपके पास ना हो और आपके पास आर कैल्शियम टू प्लस हो, आर फ्लोरीन माइनस हो, तो हमें इस रिलेशन को यूज करना होगा, R calcium two plus plus R fluorine minus is equal to under root three A by four. यहां से हमें ए की वैल्यू मिल पाएगी और इस ए की वैल्यू को हम यहां पर बिंदास तरीके से पुट कर पाएंगे, तो हमें पैकिंग फ्रैक्शन और पैकिंग एफिशिएंसी की न्यूमेरिकल वैल्यू मिल पाएगी। अगर यार आपको आर कैल्शियम टू प्लस ना दिया हो, आर फ्लोरीन माइनस ना दिया हो और ए भी ना दिया हो, फिर क्या करेंगे? जरूर आपको यार न्यूमेरिकल वैल्यू फाइंड करने के लिए R calcium two plus R fluorine minus दिया होगा या फिर R fluorine minus by R calcium two plus दिया होगा। इस रेशियो को आप यूज कर पाएंगे और न्यूमेरिकल वैल्यू को फाइंड कर पाएंगे। वेरी नाइस, अगर आप फाइंड कर पाएंगे तो काफी अच्छा रहेगा। <laughs> जी हाँ, आपको पूरे मार्क्स मिल जाएंगे अगर एग्जाम में न्यूमेरिकल वैल्यू फाइंड करनी हुई। बाकी मुझे लगता है कि न्यूमेरिकल वैल्यू तक हमें पहुंचना है तो काफी ज्यादा वक्त हमारा यूटिलाइज होगा, तभी हम पहुंच पाएंगे। मुझे लगता है एग्जाम में ये एक्सप्रेशन आपसे पूछा गया होगा कि इसकी पैकिंग एफिशिएंसी, पैकिंग फ्रैक्शन का कैसा एक्सप्रेशन होगा, ऐसा होगा, ये आप देख चुके हैं। अब यार क्या पता CF2 ना दिया हो, कोई और कंपाउंड दिया हो, तो इसकी जानकारी भी आपको होनी चाहिए। CF2 टाइप का स्ट्रक्चर और कौन-कौन से आयनिक कंपाउंड्स का मिलता है। हो सकता है आपको SrF2 दिया हो, हो सकता है आपको BF2 दिया हो, हो सकता है आपको BaCl2 दिया हो। इन कंपाउंड्स का भी यार सिमिलर स्ट्रक्चर मिलता है। ठीक है जी, ये इसके एग्जाम्पल्स होंगे। अगर ये आप देख चुके हैं तो बारी है यार एंटी फ्लोराइड स्ट्रक्चर को जानने की। ये देखिए, ये किस टाइप का केस है यार, अभी तक जो आपने देखा है इसका अपोजिट केस है। अपोजिट केस कैसे है? अपोजिट इस सेंस में है, जहां जहां पर कैल्शियम टू प्लस आयंस थे वहां पर इस केस में O two माइनस होंगे, जहां जहां पर CF2 में फ्लोरीन माइनस आयंस थे वहां वहां पर Na प्लस आयंस होंगे। यानी CF2 में कैटायन को रिप्लेस कीजिए Na2O के एनायन से, O2 माइनस से। CF2 में एनायन को रिप्लेस कीजिए इसके कैटायन से, Na प्लस से, तो आपको Na2O स्ट्रक्चर मिल जाएगा, यानी आपको एंटी फ्लोराइड स्ट्रक्चर मिल जाएगा। आपको क्या मिल जाएगा? एंटी फ्लोराइड स्ट्रक्चर। एंटी क्यों बोला गया? क्योंकि उसका अपोजिट केस है। जहां पहले कैटायन मिल रहे थे वहां क्या मिलेंगे? एनायन। जहां पहले एनायन मिल रहे थे वहां क्या मिलेंगे? Na प्लस, ऐसे कैटायन मिलेंगे। क्यों मिलेंगे? क्योंकि यार पहले हमने बात की थी R fluorine minus by R calcium two plus की, ये रेशियो हमें लेस देन वन मिल रहा था, यानी स्मॉलर आयंस पहले हमें फ्लोरीन माइनस मिल रहे थे CF2 में, या इस केस में यार बात होगी R Na plus by R O two minus की, और ये रेशियो हमें मिल रहा होगा लेस देन वन, ये रेशियो हमें मिल रहा होगा लेस देन वन। यानी इस केस में स्मॉलर आयंस कौन है? अगर ये रेशियो लेस देन वन मिल रहा है तो यहां से देखिए क्लियर है, स्मॉलर आयंस कौन है? Na प्लस। यही मौजूद होंगे कहां पर? वॉइड्स में। कौन से वॉइड्स में? टेट्राहेड्रल वॉइड्स में। आप जानते हैं इन्होंने क्या बनाया है? एफसीसी बनाया है। तो वॉइड्स में कौन मौजूद होंगे? Na प्लस, क्योंकि यही स्मॉलर आयंस है, इसलिए मैंने बोला F माइनस को Na प्लस से रिप्लेस करना होगा, और कैल्शियम टू प्लस को किससे रिप्लेस करना होगा? अगर यहां इस केस में बिगर आयंस कैल्शियम टू प्लस थे और इस केस में यहां देखिए बिगर आयंस कौन है? O two माइनस है, तो कैल्शियम टू प्लस को रिप्लेस करना होगा O two माइनस से। मामला क्लियर है? पहले आपको रेशियो मिल रहा था वन रेशियो टू, अब रेशियो क्या मिल रहा है? टू रेशियो वन, यानी ये टाइप है ए टू बी, उसका क्या है? अपोजिट है। मामला क्लियर हुआ ना आपको? तो क्या यार इसके बारे में सारी बातें मुझे करने की जरूरत है? मुझे नहीं लगता है, आप रिलेट कर लेंगे। जहां जहां पर कैल्शियम टू प्लस आयंस थे सी एफ टू में, वहां वहां पर इस केस में कौन होंगे? O two minus ions, bigger ions. जहां जहां पर एफ माइनस आयंस थे वहां वहां पर यार Na प्लस आयंस होंगे, स्मॉलर आयंस होंगे। जी हां, वहां पर स्मॉलर आयंस एफ माइनस थे तो एफ माइनस वर्ड्स में थे, टेट्राहेड्रल वर्ड्स में। यहां स्मॉलर आयंस Na प्लस है, ये होंगे वर्ड्स में। चलिए मामला आपको क्लियर हुआ होगा, वहां से आप रिलेट कर लेंगे ऐसा मुझे लगता है। इसके बाद effective number of formula units की बात कर लेंगे। कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होगा Na प्लस का, क्या होगा O2 माइनस का, क्या रिलेशन होगा A R N A plus R O two minus के बीच, डेंसिटी किस प्रकार से फाइंड की जा सकती है, फर्स्ट नियरेस्ट के बीच का डिस्टेंस क्या होगा Na plus to Na plus, second nearest Na plus to Na plus distance क्या होगा और कितने होंगे फर्स्ट नियरेस्ट, कितने होंगे सेकंड नियरेस्ट, पैकिंग एफिशिएंसी किस प्रकार से इंडिकेट की जाएगी Na2 के लिए। ये पूरी कहानी आप बना लेंगे ऐसा मुझे लगता है। और यार CF2 के बारे में अगर आपने पूरी अंडरस्टैंडिंग दिल से आपने अंडरस्टैंडिंग बनाई है, Na2O के बारे में भी यार अंडरस्टैंडिंग बना लेंगे, कोई कंफ्यूजन आपको नहीं होगी ऐसा मुझे लगता है। बाकी आप कमेंट सेक्शन में जाकर मुझे बताइएगा क्या आपने Na2O के बारे में सारी बातें जान ली हैं या फिर कोई आपको प्रॉब्लम हुई है। अगर आपको यार कोई प्रॉब्लम होगी तो अगले सेशन में उस प्रॉब्लम को दूर किया जाएगा। अब हमारी मुलाकात होगी अगले सेशन में। नेक्स्ट सेशन लास्ट सेशन होगा आयनिक कंपाउंड्स के स्ट्रक्चर से रिलेटेड। उसके बाद हम यार डिफेक्ट को जानेंगे, सॉलिड्स में कितने टाइप के डिफेक्ट आ सकते हैं और ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप के डिफेक्ट क्या है, ये हम इसके बाद वाले सेशन में जानेंगे। नेक्स्ट सेशन आयनिक कंपाउंड से रिलेटेड लास्ट सेशन होगा, उसके बाद हम डिफेक्ट को जानेंगे। मामला क्लियर है? और यार जल्द ही ऑर्गेनिक केमिस्ट्री स्टार्ट हो रही है। आपने काफी सारे कमेंट्स किए और मुझे बताया कि सर ऑर्गेनिक में हम पीछे रह जाएंगे। मैं जानता हूं, सारी प्लानिंग मैं कर चुका हूं, ऑर्गेनिक जल्द ही स्टार्ट कर दूंगा। जैसे ही ये चैप्टर फिनिश होगा आपकी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री स्टार्ट हो जाएगी और जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के लेक्चर्स भी आपको मिलने जल्द ही स्टार्ट हो रहे हैं, तो चिंता मत करें, मैं आपके साथ हूं। चलिए यूं ही प्रिपरेशन करते रहें और पढ़ाई में आगे बढ़ते रहें। Thank you very much, stay connected with me, bye bye, take care.